हाय फ्रेंड्स, Neeta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं आज आपके लिए Lahasun ke patte ke chile लेकर आई हूँ। झटपट बनकर तैयार हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। देखिए इसे कैसे बनाया जाता है। Lahasun ke patte ke chile बनाने के लिए हमने 200 ग्राम Lahasun ke patte ले लिए हैं। तीन से चार हरी मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। रफली चॉप्ड करके हमने हरा धनिया ले लिया है आधा कटोरी, एक टीस्पून जीरा, डेढ़ टीस्पून शक्कर और डेढ़ टीस्पून नमक। 200 ग्राम चावल ले लिया है। इसे दो से तीन पानी अच्छी तरह धोकर हमने भीगने के लिए रख दिया है। आधे से एक घंटे आप भीगने के लिए रखें चीला बनाने से पहले, क्योंकि चावल अच्छी तरह भीग जाएँगे तो पिसने में आसानी होगी। हमने 200 ग्राम पत्ते लिया था तो 200 ग्राम ही चावल लिया है, लगभग एक बड़ा कटोरी। अगर आपको चावल की क्वांटिटी बढ़ाना है तो आप बढ़ा भी सकते हैं। चलिए अब हम पीस लेते हैं। चीले बनाने से पहले हम पत्तों को अच्छी तरह वॉश कर लेंगे। वॉश करने से पहले ये जड़ को हटा देते हैं। ये यूँ निकाल दिया और जो ये सफ़ेद पोर्शन होता है थोड़ा सा मोटा होता है तो इसका ये ऊपर का छिलका हटा देंगे। अगर मोटा छिलका है तो, अगर ये अच्छी तरह पिस जाएगा तो इसे आप रहने दीजिए। और ये पत्ते भी हम साफ कर लेंगे। सामने से कभी-कभी ये पीले हो जाते हैं, पीले पत्ते हटा देंगे इस तरह से। पत्तों को हमने मोटा-मोटा कट कर लिया है और इसमें हम ये चावल डाल देते हैं। जो चावल भिगाया था, पानी हटा दिया है इसका, और इसमें हम इसको मिक्स कर देते हैं। और अब हम इसे पीस लेंगे। पत्ते और चावल साथ में पीसना है। इसमें हम हरा धनिया डाल देंगे और ये हरी मिर्च, जीरा। इसी का जार ले लिया है। एक बार में जितना आता है उतना हम पीस लेंगे। थोड़ा पानी की सहायता से पीसेंगे इसे। हम पानी डाल देते हैं। हमने वन फोर्थ ग्लास पानी डाल दिया है। चलिए अब पीस लेते हैं। पीस कर तैयार कर लिया है। हमने बारीक पीसा है, हल्का सा दरदरा रहे तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। चलिए अब इसमें हम ये शक्कर मिला देते हैं। हमने डेढ़ टीस्पून शक्कर ली थी। आप चाहे तो शक्कर स्किप भी कर सकते हैं। और ये डेढ़ टीस्पून नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। इसे हम अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। डोसे के बैटर के बराबर इसका बैटर होना चाहिए। देखिए इतने गाढ़ा होना चाहिए। इसकी अगर आप क्वांटिटी बढ़ाना चाहते हैं इतने ही पत्तों में, तो आप इसमें चावल का आटा या गेहूँ का आटा मिक्स कर सकते हैं। चलिए अब हम इसे चीला बना लेते हैं। आपका तवा ले लिया है और इस पे हम अब बैटर डालेंगे।
चम्मच से ही फैला लेंगे। आराम से फैल जाता है चम्मच से। जैसा डोसा फैलाते हैं, आप उसी तरह फैलाइए। देखिए इस तरह से। और इसमें हम तेल डाल देंगे साइड साइड में। अगर आप ऑयल फ्री बनाना चाहते हैं, तेल नहीं डालना चाहते तो आप ना भी डालें, बहुत आराम से बन जाता है। फ्लेम को हमने मीडियम रखा है और इस पे हम ये ढक्कन कवर कर देते हैं बस 15 से 20 सेकंड के लिए। हमारा एक से डेढ़ मिनट में चीला बन जाता है। देखिए थोड़ा थोड़ा ये लग रहा है कि सिक गया है। अब हम इसे पलट लेते हैं। आधा मिनट हमने इस साइड से अभी रखा था और आधा मिनट हम पलटने के बाद रखेंगे कि दोनों साइड से अच्छी तरह ये सीख जाए। आप इसे विदाउट ऑयल भी बना सकते हैं। जैसे मैंने ऑयल डाला था, आप बगैर ऑयल के भी बना सकते हैं, बहुत अच्छी तरह बन जाते हैं। चलिए आधा मिनट हो गया है, हम निकाल लेते हैं, प्लेट ले लिया है। जब सेकंड टाइम हम बैटर डालते हैं तो तवा बहुत ज़्यादा तेज नहीं होना चाहिए, या तो फ्लेम लो कर लीजिए या बंद कर दीजिए। आप चाहे तो इससे भी फैला सकते हैं, ये टी कोस्टर है, इस हमने ले लिया है, इससे भी फैला सकते हैं। अगर चम्मच से फैलाते नहीं बनता है तो आप इससे भी फैला सकते हैं। बहुत अच्छी तरह फैलता है, पतला पतला, देखिए। इसी तरह हम सारे चीले बनाकर तैयार कर लेंगे।
Lahasun ke patte ke chile बनकर तैयार हो गए हैं। बहुत जल्दी बन जाते हैं और बहुत हेल्दी होते हैं। अभी ठंड का सीज़न चल रहा है, लहसुन के पत्ते भी भरपूर आ रहे हैं। आप इस मौसम में अवश्य बनाइए, बच्चों को खिलाइए। बच्चों में इसे आप चीज़ या पनीर भी स्टफ़ करके दे सकते हैं, बहुत स्वाद से खाएँगे। और इसी तरह आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।